एक छोटी से पहल कैसे बड़े बदलाब का वाहक बन जाती है इतका उदाहरन है अर्थावर। एक बार फिर दुनिया के 190 से जादा देश 60 मिनिट अंधियारे में बिताएंगे ताकि धर्ते का भविश्य रोशन किया जा सके। Worldwide Fund for Nature WWF की अग्वाई में अर्थावर हर साल मार्च के आखरी शनिवार को मनाया जाता है। इस दोरान लोग एक घंटे यानि की राच सारे 8 से सारे 9 बज़े तक के लिए घर और ओफिस की गैर जरीरी बत्तियां बंच कर देते हैं। बिजली बचाने के लिए ये कदम ना सिर्फ बचत का माध्यम बनता है बलकि इससे पडियावरन संग्रक्षन के प्रती सामुहिकता का भाव भी आता है। ये दिखाता है कि मिलकर प्रयास करे तो अगली पीरी के लिए बहतर बिश्व बनाया जा सकता है। कोरोना महामारी से उबरती दुनिया की बीच इस साल अर्थावर की थीम शेप ओवर फ्यूचर यानि अपने भविश्व को सवारे है। 31 मार्च 2007 को 22 लाख लोगों और 2000 कमपनियों ने ऑस्ट्रेलिया के सिड्नी में बत्तियों को एक घंटे के लिए बंद रखकर इस पहल की शुरुआत की थी। धीरे धीरे सब ने इसकी महत्ता को समझा और आज 190 से अधिक देश इस अभियान से जुद रहे हैं। अब जादा से जादा लोग स्वेच्छिक रूप से इसका हिस्सा बन रहे हैं।